Diwali weekend पर अमेज़न पर रिलीज हुई jai Bhim film को क्रिटिक्स और जनता द्वारा खूब सराहना मिल गई है। Jai Bhim की कहानी इरुला ट्राइब से ताल्लुक रखने वाले राजा कन्नू नाम के व्यक्ति के असल जीवन पर आधारित थी। राजा कन्नू की पुलिस कस्टडी में मौत हो गई थी, जिसके बाद 90 के दशक में इस केस को लेकर बहुत लंबी कानूनी लड़ाई चली थी। Jai Bhim film में मुख्य भूमिका सूर्या ने निभाई है। द हिंदू में छपी खबर के अनुसार अब सूर्या ने 10 लाख रुपए राजा कन्नू की पत्नी के नाम जमा किए हैं। खबर के मुताबिक सूर्या ने ये धनराशि CPIM state secretary के बालकृष्णन की रिक्वेस्ट पर राजा कन्नू की पत्नी पार्वती अम्मल के नाम की है। पार्वती चेन्नई के पास लेबर का काम करती हैं और अपना जीवन मुश्किल से व्यतीत कर रही हैं। सूर्या ने इस विषय में कहा, हम राजा कन्नू की वाइफ पार्वती अम्मल की मदद इस तरीके से करना चाहते हैं कि आने वाले कई सालों तक उन्हें फिर कोई तकलीफ ना हो, इसीलिए हमने पार्वती के अकाउंट में 10 लाख रुपए डिपॉजिट किए हैं। पार्वती इस रकम से मिलने वाले ब्याज से अपना जीवन व्यतीत कर सकती हैं। साथ ही हम इस कोशिश में हैं कि ट्राइबल बच्चों की मदद कर पाएं। इस कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन का एक ही उपाय है और वो है शिक्षा। ये पहली बार नहीं है जब सूर्या किसी की मदद को आगे आए हों। इससे पहले सूर्या ने 1 करोड़ रुपए ट्राइबल बच्चों की पढ़ाई के लिए दान किए थे। सूर्या ने ये पैसे एक ट्रस्ट के नाम तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर MK Stalin के सामने दिए थे। फिल्म jai Bhim के साथ अब विवाद भी लग गए हैं, लेकिन एक पॉलिटिकल पार्टी है PMK यानी पट्टाली मक्कल कत्ची की पेरेंट बॉडी ने jai Bhim के मेकर्स और अमेज़न को लीगल नोटिस भेज दिया है। इनके आरोप हैं कि फिल्म में जानबूझकर वन्नियर कम्युनिटी का अपमान किया गया है। हालांकि इस नोटिस भेजे जाने की खबर बाहर आने के बाद सूर्या के फैंस भी फिल्म के सपोर्ट में उतर गए हैं, जबकि इसके बाद सोशल मीडिया पर #IStandWithSuriya trend होने लगा। फिल्म के नाम से एक और कंट्रोवर्सी जुड़ी थी। फिल्म के एक सीन में पुलिस वाले बने प्रकाश राज हिंदी में बात करते एक शख्स को थप्पड़ मारते हैं, साथ ही उससे तमिल में बात करने को कहते हैं। इस सीन को लेकर सोशल मीडिया पर कुछ लोगों का कहना था कि यह सीन जबरदस्ती कंट्रोवर्सी क्रिएट करेगा ही, जबकि फिल्म में इसकी कोई खास जरूरत नहीं थी। एक आहत तबके का यह भी मानना था कि यह सीन हिंदी भाषी ऑडियंस के खिलाफ है, जबकि इस सीन को फिल्म के कॉन्टेक्स्ट में देखने पर यह पता चलता है कि जिस आदमी को थप्पड़ मारा जा रहा है वो हिंदी का प्रयोग करके एक मुश्किल सिचुएशन से बचना चाहता है, क्योंकि उसे पता है कि पुलिस वाले को हिंदी समझ नहीं आएगी, इसलिए पुलिस वाला उसे थप्पड़ मारकर उस भाषा में बोलने को कहता है जो उसे समझ आती है। Amazon prime video पर यह फिल्म स्ट्रीम हो रही है। यह खबर आपके लिए हमारे साथी शुभम ने लिखी। देखते रहें The Lallantop. शुक्रिया।